काटरिना केफ की सूर्यवंशी रिलीज होने वाली थी लेकिन कोरोना वाइरस के चलते ही यह फिल्म आगे बढ़ गई है काटरिना अब नई फिल्म साइन करने के मूड में है और खबर है कि डेडली नामक फिल्म उन्होंने साइन कर ली है इस फिल्म का डारेक्शन विकास बहल करेंगे जिनकी पीछली फिल्म सूपर थर्टी बॉक्स ओफिस पर हिट रही थी विकास ने काटरिना को डेडली के लिए अप्रोच किया है सूत्रों के मुताबिक काटरिना ने जैसे ही कहानी और अपने कैरेक्टर के बारे में सुना उन्होंने फिल्म के लिए हां कह दी इस फिल्म की शूटिंग मई में शुरू होनी थी लेकिन वर्तमान हालातों को देखते हुए अब इस फिल्म की शूटिंग अगस्त से ही शुरू हो पाएगी कटरिया ने अब तक ऐसी फिल्म नहीं की है फिल्म की कहानी अंतिम संसकार के इर्द गुर्द घुमेगी साथ ही पिता पुतरी का रिष्टा भी इसमें बारी किसे दिखाया जाएगा इस फिल्म में पिता के किरदार के लिए अमिता बच्चन से संपर्क किया गया है उन्हें कहानी और किरदार के बारे में बता दिया गया है अमित आप इस फिल्म को करने में रूची तो ले रहे हैं लेकिन अभी तक आफिशल रूप से उन्होंने फिल्म साइन नहीं की है